हेलो दोस्तों, तो आज मज़ा आने वाला है आपको Physics का पहला चैप्टर क्लास 11th का। यहाँ पे हम पढ़ेंगे Physics एक अलग ही अंदाज में। अलग अंदाज कैसे होगा? अब तक जो आपने Physics पढ़ा वो फील नहीं किया। अब 11th से हम पढ़ेंगे अप्लाइड Physics, जिसमें आपको एक एक चीज़ फील होगी कि हो कैसे रही हैं चीज़ें, और ये क्यूरियोसिटी ही आपको आगे ले जाएगी और इस सब्जेक्ट से प्यार कराएगी। I will promise to you. ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है? तो Physics स्टार्ट करेंगे क्लास 11 का एकदम ज़बरदस्त तरीके से। मैं पहले बता देना चाहता हूं कि चैप्टर 1 आपको Physics की फील कराएगा, Physics के बारे में इंट्रो दिलवाएगा कि है क्या, कहाँ से शुरुआत हुई, क्या क्या अप्रोचेज आए। किसी भी जेई के एग्जाम या फिर नीट के एग्जाम या कोई भी कंपटीशन लेवल पे इसका कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं होता है। ठीक है, फिर भी हम Physics को समझने के लिए एक Physics के प्यार के लिए इसको समझेंगे। Physical वर्ल्ड पहला चैप्टर क्लास 11 का शुरू करते हैं। साइंस क्या है? साइंस क्या है? साइंस बचपन से पढ़ते आ रहे हो यार, है क्या साइंस? तो साइंस देखो, साइंस क्या है? साइंस एक सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज्ड अटेम्प्ट है क्या करने का, नॉलेज एक्वायर करने का। नॉलेज एक्वायर करके ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशंस, एक्सपेरिमेंट और उसको वेरिफिकेशन करने का ही जो मेथड है, इसको हम क्या कहते हैं, साइंस कहते हैं। ठीक है, साइंस का मतलब ही होता है टू नो। साइंस का मतलब क्या होता है? टू, ठीक है, साइंस का मतलब क्या होता है? ओहो सॉरी सॉरी, साइंस का मतलब क्या होता है? टू नो। क्या होता है एक्चुअल में इसका मतलब? हम नेचर में गए, नेचर में कुछ कुछ ऑब्जर्वेशंस किए, ऑब्जर्वेशंस के बिहाफ पे हम क्या किए, कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, और उस एक्सपेरिमेंट अगर सक्सेसफुल होता है तो हम उसका एक वेरिफिकेशन दे दिए, और इस कलेक्टिव चीज को हम क्या बोल दिए, साइंस बोल दिए। ठीक है, और साइंस का ही पार्ट है Physics, chemistry, मैथ्स या फिर बायोलॉजी। ठीक है, तो पहले एक बार देख लेते हैं कि इस मेथड में होता क्या है। क्या ये साइंटिफिक मेथड क्या है? साइंटिफिक मेथड कि किस मेथड्स को हम कह देंगे साइंटिफिक। ठीक है, तो देखो हम नेचर में कोई चीज़ देखते हैं, ठीक है, और उस पर हमने ऑब्जर्व किया, देखा, ऑब्जर्व किया और उस पर हमने क्वेश्चन पूछा कि हो क्यों रहा है। ठीक है, इसको मैं एक छोटे से करके बताऊंगा। जैसे तुमने ये कहानी सुनी होगी कि एक ट्री होता है और उस पर से एप्पल गिरता है। ठीक है, यहाँ पे एक बड़ा बाल वाला इंसान रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूटन। इस पे एप्पल गिरा, इसने क्या किया, ऑब्जर्वेशन किया, ऑब्जर्वेशन किया, फिर इसके मन में क्वेश्चन आया कि ये एप्पल गिरा कैसे।
फिर इसने रिसर्च किया, इसने रिसर्च में ये पाया कि हाँ अर्थ पे कोई चीज़ है वो सारी गिरती है, और उसके बिहाफ पे इसने एक हाइपोथेसिस दी। हाइपोथेसिस क्या दी कि कुछ तो लगता होगा जिसको इसने क्या कहा, फोर्स कह दिया। क्या कह दिया, फोर्स, ठीक है। उस फोर्स के बारे में इसने क्या किया, प्रेडिक्शन दिया, और उस पे प्रेडिक्शन जो दिया वो क्या था, F is equal to M A, ये प्रेडिक्शन दिया इसने, ठीक है। और इस फॉर्मूले को इसने टेस्ट और एक्सपेरिमेंट किया अलग-अलग जगहों पे, अलग-अलग चीज़ों पे, और इसके बाद इसने एक रिजल्ट बनाया इससे कि हाँ दिस इज वेरीफाइड, और यही पूरा साइंटिफिक अप्रोच है, ठीक है। तुम भी अपने डेली लाइफ में कुछ ना कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करते होगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम्म, मान लो कि क्रिकेट खेल लो तुम और बैट से बॉल लगी, ठीक है, और वो आउट नहीं हुआ, तो तुम लोग क्या करते हो, लड़ जाते हो, अरे हम नहीं आउट है, हम नहीं आउट है, यहाँ से लग के यहाँ गई। ये ऑब्जर्वेशन है। तुम्हारे हाथ से कोई थाली छूटती है तो वो कितने बार जंप करके आगे बढ़ी, ये तुम ऑब्जर्वेशन करते हो। तुम गिरे तो तुम पीछे पलट के देखते हो कि आखिर हुआ क्या, कैसे गिरे। हाँ ये बात अलग है तुम हाइपोथेसिस प्रेडिक्शन नहीं देते हो, लेकिन अगर ये मेथड चल रहा है तो this will be a scientific method. हम क्या करेंगे, एक सिस्टमेटिक ऑब्जर्वेशन करेंगे चीज़ों का और उसके बेसिस पे अपने कुछ रीजंस देंगे कि ये हो क्यों रहा है, और उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, मैथमेटिकल मॉडलिंग करेंगे। मैथ हमेशा रहेगा। मैथ्स क्या है, एक लैंग्वेज है, किसका, नेचर का है, ठीक है। और मैथमेटिकल चीज़ों से चीज़ें और आसान हो जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल फोर्स लग रहा है और फोर्स का फॉर्मूला मैंने दिया F is equal to M A, this is the mathematical, this is mathematical terms of the force. अब F is equal to M A से तुम बहुत आसानी से हर जगह इस फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते हो, उस फोर्स को निकाल सकते हो। और थ्योरेटिकल प्रेडिक्शन क्या है, जो तुम थ्योरीज देते हो उस पर कि हाँ ये हो रहा है तो ही वो आगे हो रहा होगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है तो ही हमको क्या मिल रही है, करंट मिल रही है। ये सब तुमने टेंथ वगैरह में पढ़ा होगा। तो Physics क्या है फाइनली, Physics की देखो कोई एक पर्टिकुलर डेफिनेशन तुमको नहीं मिलेगी। किसी चीज़ को डिफाइन करना, किसी ऐसी चीज़ को जो अपने आप में पूरा एक यू नो नेचर है, ये पॉसिबल नहीं है। फिर भी हम कह सकते हैं Physics क्या है, study of matter and energy. Energy और मैटर तुम देखोगे अपने आसपास क्या है, बाकी सारी चीज़ें मैटर हैं। तुमने नाइन्थ में पढ़ी होगी मैटर क्या होता है। मैटर वो होता है जो क्या हो, मास कंटेन करे या स्पेस ऑक्यूपाई करे। क्या करे, मास कंटेन करे या स्पेस ऑक्यूपाई करे। और जो मैटर नहीं हुआ वो क्या हो गया, एनर्जी हो गया। तो मैटर और एनर्जी की स्टडी को ही Physics कहते हैं। लैंग्वेज में देखो, Physics is a fundamental science concerned with the understanding the natural phenomena. Nature में क्या हो रहा है बॉस, उसी की स्टडी को क्या कहते हैं, Physics कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे क्या है, ब्रांचेज ऑफ Physics. ब्रांचेज देखो, Physics classical mechanics, classical mechanics जो नाइन्थ में तुमने पढ़ा था वही है क्लासिकल मैकेनिक्स। इसमें बेसिकली न्यूटन्स के लॉ को हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स, थर्मो का वर्ड ही मतलब है हीट। जैसे टेम्परेचर नापते हो, टेम्परेचर क्या है, हीट, अमाउंट ऑफ हीट बढ़ाता है, बताता है तुम्हारा, तो उसको क्या कहते हो, थर्मोमीटर। वैसे ही थर्मोडायनेमिक्स, थर्मो वर्ड मतलब हीट हो गया। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म याद है क्लास टेंथ, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म, ठीक है। क्वांटम मैकेनिक्स, जब हम पार्टिकल के इंटरेक्शन की बात करते हैं at their atomic level, atomic level पे क्या हो रहा है इसकी बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, क्वांटम मैकेनिक्स हो जाएगा। इस पर डिपेंड करता है तुम्हारा न्यूक्लियर Physics। न्यूक्लियर Physics वो न्यूक्लियस, न्यूक्लियर बम वगैरह जो बनाते हैं, मतलब न्यूक्लियर एनर्जी बनाते हैं, सॉरी बम की बात नहीं करेंगे। कंडेंस मैटर, नाइन्थ में एक पढ़ा होगा state, Bose Einstein condensate, Bose Einstein condensate, ये क्या है, very low temperature, very low temperature पे आपस में मैटर के पार्ट्स कैसे एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। ऑप्टिक्स और एकॉस्टिक मीन्स क्या है, ऑप्टिक्स मीन्स लाइट के बारे में जब हम पढ़ेंगे, और एकॉस्टिक मीन्स क्या है, साउंड के बारे में जब हम पढ़ेंगे, साउंड के बारे में पढ़ेंगे तो ऑप्टिक्स हो जाएगा, और एकॉस्टिक्स मीन्स साउंड, ठीक है, जैसे एकॉस्टिक गिटार्स वगैरह आते हैं। रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स क्या होती है, आइंस्टीन ने जो थ्योरी दिया, वैसे अभी हम लोग जो पढ़ते हैं ना वो आइंस्टीन और न्यूटन की थ्योरीज मिला के पढ़ते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल तुमने नाइन्थ क्लास में रिलेटिविटी एक टर्म पढ़ा होगा, रिलेटिविटी, कि भाई मैं तो ट्रेन में बैठा हूँ, मेरा दोस्त प्लेटफॉर्म पे खड़ा है, वो कह रहा है कि मैं मोशन में हूँ, लेकिन मेरे अंदर के साथ के जो लोग बैठे हैं वो कह रहे हैं मैं मोशन में नहीं हूँ। रिलेटिव, यही है रिलेटिव मैकेनिक्स, ठीक है। और cosmology, study of space, solar system, galaxies, Milky Way, इन सब के बारे में जो भी इंटरेक्शन हम पढ़ेंगे वो किस में आ जाएगा, कॉस्मोलॉजी में आ जाएगा, ठीक है। तो स्टडी ऑफ स्पेस, ठीक है, यहाँ तक आई होप क्लियर हो गया होगा। ये सारे धीरे धीरे तुमको करके इलेवेंथ और ट्वेल्थ में खत्म करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखो दो इसकी स्कोप क्या है Physics का। Physics का स्कोप मीन्स ये नहीं है कि भाई करियर में क्या करेंगे, क्या स्कोप है, नहीं। मैथ का स्कोप अभी पूछ रहा होगे, फिर बायोलॉजी का, नहीं, वो स्कोप नहीं है। स्कोप मीन्स क्या है कि कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। फॉर एग्जाम्पल जैसे तुम्हारे हाथ में अगर तुम्हारा फ़ोन है तो उसका कैमरा होगा, तुम्हारे हाथ में अगर तुम्हारा फ़ोन है तो उसका क्या होगा, कैमरा होगा। और फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे हाथ में अगर तुम्हारा फ़ोन है तो उसमें क्या होगा, कैमरा होगा। वो कैमरा किस हद तक जूम कर सकता है, जूम इन, और किस हद तक जूम आउट कर सकता है, स्कोप ये है। रेंज, रेंज मीन्स कहाँ तक फैला हुआ है। तो Physics जो है वो माइक्रोस्कोपिक लेवल से लेकर मैक्रोस्कोपिक लेवल तक फैला हुआ है बॉस। मैक्रोस्कोपिक में क्या आ जाता है? गैलेक्सीज एंड यूनिवर्स, जो इसके पहले हम लोग किसमें बात कर रहे थे? कॉस्मोलॉजी में। और माइक्रोस्कोपिक मीन्स इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और उसके भी अंदर के पार्टिकल्स के बारे में बात करता है। मीन्स ये करीब टेन पावर माइनस सिक्सटीन से लेकर टेन पावर थर्टी से भी ज़्यादा दूर की बात करता है। ये रेंज हो गई इसकी, समझे कि मतलब कितने छोटे लेवल से लेकर और कितने वास्ट लेवल, जाइंट लेवल तक Physics लग रही है। एक्साइटेड हो इसको पढ़ने के लिए? सोचो ना, तुम्हें नेचर के हर एक जो भी जवाब होंगे तुम्हें पता चलेगा कि नेचर में क्या इंजीनियरिंग लगी है, कैसे काम कर रहा है नेचर, कैसे हर एक पार्टिकल्स आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं, कैसे तुम मेरी बात सुन पा रहे हो, तुम इस वीडियो को देख पा रहे हो, कैसे तुम्हारे हाथ में जो चीज़ है उस पर तुम अलग-अलग चीज़ें कर पा रहे हो, मोबाइल फ़ोन, ये सारी चीज़ें नेचर की कौन बताता है? Physics बताता है। दो प्रिंसिपल पे Physics काम करता है बॉस, एक यूनिफिकेशन। यूनिफिकेशन मीन्स क्या है? छोटी-छोटी चीज़ें लो और उसको जोड़ते जाओ, ठीक है। डेफिनेशन देखो, it's act of unifying the different laws. अलग-अलग जो भी लॉज हमारे बने हुए हैं उसको हमने इकट्ठा कर दिया। फॉर एग्जाम्पल टेंथ क्लास में तुमने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ी होगी और फिर मैग्नेटिज्म पढ़ा होगा, और फिर जो भी जनरेटर और मोटर के प्रिंसिपल पढ़े होंगे उसमें क्या किया था? इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म को कंबाइन कर दिया था। इलेक्ट्रिसिटी के लॉज अलग थे, मैग्नेटिज्म के लॉज अलग थे, लेकिन दोनों को कंबाइन किया। इसी तरह लाइट को भी जब इन तीनों इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म दोनों से कंबाइन कर दिया गया तो हमें एक नई ब्रांच मिल गई। क्या मिल गई? इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ठीक है। तो यूनिफिकेशन क्या है? अलग-अलग ब्रांचेस को, Physics के अलग-अलग ब्रांचेस या अलग-अलग डोमेन्स के लॉज को एक साथ कंबाइन करके एक लॉ में जोड़ देना, इसी को क्या कहते हैं? यूनिफिकेशन, ठीक है। और रिडक्शन मतलब क्या है? वही कि अगर हमें किसी चीज को समझना है तो हम रिडक्शन में क्या करते हैं, किसी बड़े चीज को बहुत छोटे-छोटे माइन्यूट पार्ट्स में ब्रेक करते हैं ताकि और अच्छे से उसकी नॉलेज हो पाए। जैसे मैटर की जब हम स्टडी करने गए तो मैटर से हम आए मॉलिक्यूल पे, मॉलिक्यूल से हम आए क्या, atoms पे, और atoms पे हम आए इलेक्ट्रॉन पे, प्रोटॉन पे, और यहाँ पे न्यूट्रॉन था। क्या था? न्यूट्रॉन। और न्यूट्रॉन किससे मिलके बना है? मीन्स जो भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हम पढ़ते हैं ना, वो भी हमको पता चलेगा कि वो किससे मिलके बना है, क्वार्क से बना है, ठीक है। ये उससे भी छोटा होगा, हाँ क्वार्क भी दो टाइप के होंगे, इतना डिटेल में नहीं आना है, बस तुम्हें कॉन्सेप्ट समझना है, ठीक है। आगे देखो, Physics, technology और society, क्या इंटरेक्शन है इनके बीच में। तो भाई जो लॉज हम Physics में पढ़ेंगे, ठीक है, वो with the help of engineering technology में जाएगा और उस लॉज के एप्लीकेशन तुमको मिलेंगे technology में, और लॉज के एप्लीकेशन की हेल्प से जो रिजल्ट मिलेगा उसको कौन यूज करेगा, society यूज करेगी। तीनों आपस में इंटरेक्टेड है। जैसे हमारे पास आया कि भाई फोर्स लगता है और फ्रिक्शन कम होता है राउंड सर्कुलर व्हील पे, ठीक है। न्यूटन ने बताया कि फोर्स लगता है, ठीक है, और हमें ये पता चला कि अगर हम कोई सर्कुलर व्हील कट करें तो वो आराम से रोड पे रोल कर सकती है। तो इंजीनियर्स ने क्या बनाया भाई, बॉस कार बना दी, कार बना दी। ओह सर आप तो बहुत अच्छी कार बना रहे, सर भी तुम्हारे इंजीनियर हैं, ठीक है, तो कार बना दी। अब इस कार का यूज बेनिफिट कौन उठा रहा है, society. तो ये तीनों आपस में बहुत ही ज़्यादा इंटरकनेक्टेड है। लॉज ऑफ Physics, जो भी हम साइंस में लॉज पढ़ेंगे उसके बेसिस पे हम technology के बेसिस पे, इंजीनियरिंग के बेसिस पे हम क्या करेंगे, एक इक्विपमेंट बनाएंगे, एक आ, तुम कह सकते हो कि एक मटीरियलिस्टिक टाइप का प्रॉपर्टी तैयार करेंगे जिसका हेल्प society करेगी। अभी का केस देख लो, कोरोना वायरस जैसी डिजीज चल रही है, तो हम क्या करेंगे, वायरसेस के इंटरेक्शन को देख रहे हैं, वायरसेस के इंटरेक्शन को देख रहे हैं कैसे वो हमारे डीएनए वगैरह में चेंज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बेसिस पे technology की हेल्प से हम क्या किए, वैक्सीन बनाए, और वैक्सीन का यूटिलाइजेशन अल्टीमेटली कौन कर रहा है, society कर रही है। हम्म, सर ये तो बायो का पार्ट है। नहीं, मैंने क्या बताया था कि Physics जो है वो स्टडी ऑफ नेचर है, और नेचर में जो भी चीज आएगा वो क्या हो जाएगा, Physics का पार्ट होगा। बायोलॉजी अलग डोमेन जरूर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वहां पे Physics नहीं लगती है। तुम अगर आंख से देख रहे हो तो यहाँ पे भी Physics लग रही है, और कान से सुन रहे हो तो यहाँ पे भी Physics लग रही है। बायो का डोमेन क्या है कि वो लाइफ प्रोसेसेस को डिस्कस करेगा। इसी तरह हमने मैटर तो chemistry में पढ़ा था सर, लेकिन आप Physics में पढ़ा रहे हो, तो Physics पार्ट है किसका, नेचर का, और मैटर नेचर का पार्ट है, ठीक है। तो ये मैटर भी हम किस में पढ़ेंगे, Physics में। लेकिन जो बहुत ज़्यादा छोटे लेवल की है ना, एटॉमिक इंटरेक्शन, इलेक्ट्रॉन्स का इंटरेक्शन, ये सब के लिए हम क्या कर दिए, अलग बना दिए किसको, एक डोमेन को, जिसको हम क्या बोल दिए, chemistry को। तो इस वजह से Physics तुम कह सकते हो कि सबका फादर हो सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो नेचर के बारे में पढ़ता है और नेचर ही सब कुछ है। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी वैल्यू मिली या थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को बताना। और अगर समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में बताना how eagerly you are waiting for the next one. Thank you.